अगर आप एक बेस्ट पेमेंट्स बैंक में अपना zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो ऐसे में आप fino payment bank में अपना एक zero balance का अकाउंट ओपन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी पेमेंट्स बैंक है, जैसे कि एयरटेल पेमेंट्स बैंक हो गया, एनएसडीएल पेमेंट्स बैंक हो गया, जिनमें से कि जो सबसे ज्यादा बेस्ट अगर कोई पेमेंट्स बैंक है तो वो यहाँ पे fino payment bank है, क्योंकि इसका जो डेबिट कार्ड आता है वो बिल्कुल यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आता है, मतलब कि इसके डेबिट कार्ड के लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ता। वहीं अगर हम एयरटेल पेमेंट्स बैंक की बात करें या फिर एनएसडीएल पेमेंट्स बैंक की बात करें तो अगर उनका अगर आप डेबिट कार्ड लेते हैं तो उसके लिए आपको तीन सौ रुपए प्लस जीएसटी चार्ज देना पड़ता है। और fino payment bank में अकाउंट ओपन करना भी काफी आसान है, इसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे ऑनलाइन अपने mobile से ही सिर्फ पांच मिनट में यहां पर एक zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के तुरंत बाद जो इसका अकाउंट नंबर है, आईएफएससी कोड है, कस्टमर आईडी है, वो आपको तुरंत के तुरंत मिल जाता है, जिससे कि आप तुरंत इसका मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और इसमें आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड की भी फैसिलिटी मिलती है, जिससे कि अगर आप चाहें तो तुरंत के तुरंत अपना फोन पे, गूगल पे, यूपीआई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अकाउंट ओपन होने के सात दिन के अंदर जो इसका वेलकम किट है, जिसमें कि आपको इसका पासबुक और जो चेकबुक डेबिट कार्ड है वो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पे भी आ जाता है। तो इस वीडियो में आपको fino payment bank में एक zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करने का step by step full process बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
fino payment bank में एक zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करके डायरेक्ट यहां पे आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद देखेंगे तो दिया है open Fino pay zero balance account for everyday banking. और अगर यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखेंगे बता रहा है कि सिर्फ यहाँ पे चार स्टेप में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। बिल्कुल यहाँ पे zero balance का अकाउंट यहाँ पे रहेगा, कोई भी बैलेंस आपको मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले आपसे मोबाइल नंबर पूछेगा, तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर ओपन एंड इंस्टेंटली अकाउंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो इंटर मोबाइल नंबर, तो वही मोबाइल नंबर आपका आ जाएगा। बस यहाँ पर गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे अगर आपका लोकेशन ब्लॉक है तो इसको यहाँ पे अनब्लॉक करना होगा। चलिए यहाँ पे हम लोकेशंस को एक्सेस कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने लोकेशंस के परमिशन को अलाउ कर दिया। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आ चुका है। अब यहाँ पे गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ध्यान ये दीजिएगा कि यहाँ पर आप वही नंबर डालिएगा जो नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक हो। अगर लिंक नहीं है तब आपका यहाँ पे अकाउंट ओपन नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मोबाइल नंबर डाल दिया। चलिए यहाँ पे गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आधार का एक डिक्लेरेशन आएगा। तो नीचे यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो अब आपको अपना जो बारह डिजिट का आधार कार्ड का नंबर होता है वो नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक बार और ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो आधार और पैन कार्ड है वो यहाँ पे सक्सेसफुल वेरीफाई हो गया है। अब यहाँ पे हमको नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट कर रहा है।
थोड़ा सा यहाँ पे वेट करेंगे और उसके बाद आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, जेंडर, एड्रेस, सब आपका ये आपके आधार कार्ड से यहाँ पे उठा लिया है। बस कुछ डिटेल्स आपको अपनी देनी होंगी, जैसे कि यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आप मैरिड है या फिर सिंगल है। अगर आपकी शादी हो गई है तो मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आपकी कोई गर्लफ्रेंड है तब आप यहाँ पे सिंगल को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे परमानेंट एड्रेस यहाँ पे देख सकते दिखा रहा है, तो जो भी आपके आधार कार्ड का एड्रेस होगा वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अपनी एक ईमेल आईडी डाल देंगे, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपसे मदर का नाम पूछ रहा है तो यहाँ पे अपनी माता का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोफेशनल डिटेल्स आपको देना होगा, तो यहाँ पर एक एरो बना हुआ दिखेगा, आप इस एरो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपसे पूछेगा, मतलब कि आपने कितनी तक पढ़ाई की है, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा, आप जैसे कि ग्रेजुएट तक किए या नॉन, यहाँ पे मतलब जितना भी आपने पढ़ाई किया है इंटरमीडिएट, आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपसे ऑक्यूपेशन पूछेगा, मतलब आप क्या काम करते हैं, जैसे किसी कंपनी में काम करते हैं आपको हर महीने सैलरी मिलती है, तब आप यहाँ पे सैलरी को चूज करेंगे। अगर आपका खुद का कोई बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड करेंगे। अगर आप एक हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक स्टूडेंट है तो स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो जो भी आप काम करते हैं उसको यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपसे एनुअल इनकम पूछेगा, यानी कि आपका एनुअल इनकम कितना है, आप एक साल में कितने रुपए कमा लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे जीरो से पाँच लाख, पाँच से दस लाख, दस से बीस लाख, या फिर यहाँ पे बीस से पचास लाख या पचास लाख से ज़्यादा। आप जितना भी यहाँ पे एनुअल कमा लेते हैं पैसे, जितने साल भर में आपका इनकम हो जाता है, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे नॉमिनी का डिटेल्स देना होगा, तो फिर से यहाँ पे एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आप जिसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं नॉमिनी का नाम डाल देंगे, नॉमिनी का जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे डालेंगे, नॉमिनी का ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद रिलेशनशिप यहाँ पे पूछ रहा है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और सेलेक्ट करेंगे नॉमिनी का आपसे क्या रिलेशन है। जैसे जिसको आप नॉमिनी बना रहे हो आपके फादर हैं, आपके मदर है, या हस्बैंड है, वाइफ है, सिस्टर है, ब्रदर है, जो भी रिलेशन होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद परमानेंट एड्रेस यहाँ पे बोल रहा है, तो जो भी उनका परमानेंट एड्रेस होगा जो उनके आधार कार्ड पे हो वो वाला एड्रेस आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे एरिया का पिन कोड डाल देंगे, यहाँ पे सिटी का नाम डालेंगे, नीचे स्टेट का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे सेवन प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर मान लीजिए आप नॉमिनी को नहीं ऐड करना चाहते, आप बाद में करना चाहते हैं तो I will do it later इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप बाद में भी यहाँ पे मतलब नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल हम अभी ऐड करना चाहते हैं, चलिए यहाँ पे नॉमिनी का डिटेल्स डालकर प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आपका डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा, अभी तक आपने जो भी डिटेल्स भरा है सारा डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए इसमें आप चेक कर लीजिएगा, अगर कोई गड़बड़ी लगता है, अगर उसको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल हमारा सारा डिटेल्स यहाँ पे सही है तो हम यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो अब आपको यहाँ पे पूछ रहा है कि आप अपने डेबिट कार्ड पे क्या नाम प्रिंट करना चाहते हैं। तो जो भी नाम आप चाहते हैं कि आपके डेबिट कार्ड पे प्रिंट होके आए, इस तरह से आपका नाम यहाँ पे दिखाएगा डेबिट कार्ड पे, ठीक है।
तो वो नाम अपना यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो अब आपको इसमें फंड्स ऐड करना होगा, यानी कुछ पैसे यहाँ पे ऐड करने होंगे। उसके बाद अकाउंट ओपन होने के कुछ टाइम बाद इस पैसे को चाहो तो आप निकाल भी सकते हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको वन टाइम जो इसका सब्सक्रिप्शन फीस है चार सौ पचास रुपये, ये आपको ऐड करना पड़ता है सिर्फ एक ही बार। ये आप ऐड करेंगे, बाद में इस पैसे को निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो मिनिमम चार सौ पचास रुपये, मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये तक कर सकते हैं। तो हम चार सौ पचास रुपये ही यहाँ पे ऐड करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम इसको ऐड करते हैं। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो प्रोसीड टू ऐड चार सौ पचास ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपसे ये पूछ रहा है कि इस पैसे को आप किस तरह से ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं, यूपीआई से करना चाहते हैं। आप जिस तरह इस पैसे को ऐड करना चाहते हैं आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपने कार्ड का number, expiry month, CV number ये सब आपको देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो चार सौ रुपये का पेमेंट है वो आप कर दीजिएगा। जैसे चार सौ का पेमेंट करेंगे जो पैसे आपके बैंक अकाउंट में ऐड हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे वीडियो केवाईसी वाला जो पेज है वो आ जाएगा। तो फिर आपको यहाँ पे वीडियो केवाईसी करना होगा। तो जो भी आपकी कॉल है वो इनके एजेंट को कनेक्ट कर दी जाएगी। उसके बाद वीडियो कॉल पर उनको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखाएंगे, आधार कार्ड दिखाएंगे और ब्लैंक पेज पे एक सिग्नेचर करके दिखा देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो आपकी केवाईसी है वो कंप्लीट कर दी जाएगी। अब जैसे आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी, केवाईसी कंप्लीट होने के बाद जो भी आपका account number, FSC code, customer ID सब आपको मिल जाएगा, जिससे कि आप मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कर कर आप वहाँ से अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड भी दे सकते हैं, जिससे कि आप यहाँ पे फ़ोनपे, गूगल पे, यूपीआई का इस्तेमाल करना चाहें तो उस डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे अकाउंट ओपन होने के सात से दस दिन के अंदर जो इसका फिजिकल डेबिट कार्ड होता है, पासबुक चेकबुक है, वो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पे आ जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे fino payment bank में एक zero balance का अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।